मनोनीत माननीय मुख्य मंत्री श्री भजनलाल शर्मा जी से अनुरोध है कि शपत ग्रहेंड करने हैं तू पदारे मैं मैं बजनलाल सर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्ताफित भारत के समदान के पृती सची सरदा और निस्ता रखूँगा मैं भारत की प्रप्ता और अक्षंड रखूँगा मैं राजिस्तान राजी के मुख्मंत्री के रूप में अपने कर्टपों का सरद्धा पूरवग सुत्र अंतर करण से निर्वेंद करूँगा तथा मैं भैख या पक्षपाग अन्राग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के पृती सम्मदान और विदी के अनुसार नियाग करूँगा मैं मैं बजनलाल सर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो विसे राजिस्थान राजिके मुख्मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में मैं अपने करतबों के सम्यक नर्वेन के लिए ऐसा करना अफेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संचुचित या प्रिकट नहीं करूँगा महोदे मनोनीत उपमुखे मंत्री सुश्री दिया कुमारी अपने पद तथा गोपनेता की शपत ग्रहेंड करने के लिए या उपस्थित हैं महोदे खृपिया अब आप मनोनीत उपमुखे मंत्री को पद एवं गोपनेता की शपत ग्रहेंड करावें मैं दिया कुमारी इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सचीश रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुत्ता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं राजिस्थान राजे के उप मुख्य मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रधा पूर्वक और शुद अंधकरन से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगी मैं दिया कुमारी इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे राजिस्थान राज के उप मुख्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रतियक्ष अथ्वा अप्रतियक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी में प्रतियक्ष रूब से से स्वादितिया नहीं करूंगी इसक्षिछ!